प्रुबात करते हैं करौली में नफ समवत सर पर बाइक रैली पर पत्थराव मामला भाजपा की न्याई यात्रा को लेकर पुलिस और पुशासन अलर्ट हैं एडीजी बीजू जौज जौसेफ, डी आईजी क्राइम राहूल प्रकाश, एसपी धौलपुन नारायन टोकस, आईपीएस शांतनु कुमार, आईपीएस अनिल बेनिवाल, एसपी दोसा राजकुमार गुपता और करीब 25 आरपीए सदिकारी तैनाथ हैं लटपुर रेंज के 50 ठानों सहीद, दोसा पुलिस का जापता भी तैनाथ हैं, वहां भी वो मौजूद हैं, करीब 700 जवान, और जिलास सीमा पर ये सभी 700 जवान तैनाथ हैं, जगह जगह पुलिस में बैरिकेटिंग कर रखी हैं, और तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं, ज जाने नहीं दिया जा रहा है, भारी जापता पुलिस का तैनाथ है, जवान मौजूद हैं, और ऐसे में इन सभी को बॉर्डर पर रोग दिया गया, और बॉर्डर पर ही किस तरहां ये प्रदशन करते हुए, युवा, मूर्चा नजर आ रहा है, इसकी ये तस्वीरे आपक बीजेपी के युवा, मूर्चा के प्रदेशा दियाक शिवान शिशरवा भी यहां पर मौजूद हैं, करॉली में नवसमवसर पर बाइक रैली पर पत्थराव हुआ था और उसके बाद अब ये प्रदशन करने के लिए अब हम बैठें जब तक हमारे सब साथी नहीं जाएंगे, उनको परमिट नहीं करेंगे, तब तक हम लोग नहीं जाएंगे पर्मीशन अभी दे नहीं रही है पुलिस और सतीश पुनिया का कहना यही कि जब हमारे सभी सातियों को पर्मीशन मिल जाएगे तब हम एक साथ जाएंगे जाने के लिए पर्मीशन मांगी गई है मिल नहीं रही है फिलहाल क्या तस्वीरे है और गातर नहीं जाने की पर्मीशन मांगी है में पहले ही कहे रहा है कि हम लगातार दो दिन से यही बात कहे रहे नहीं कि भी जू है। आखिरकार मुकर तरीके से उठा दिया और इस तस्वीरों में आप देख पा रहे हैं कि धर्दे पर बैट गए हैं धर्दे पर बैटने का मकसद यही है कि किसी भी तरीके से इन्हें जाने दिया जाए लेकिन यह संबब नहीं है पुलिस के लिए बहुत बड़ी मुसीबत है अगर पुलिस इन्हें परमिशन देती है तो क्योंकि 145 से लेकर कर्फियू का माहौल है तो ऐसे माहौल में पुलिस इन्हें कैसे जाने देख यह पुलिस के सामने बड़ी चुरूती है यहां पर बात बन जाती है अलांकि तेजस्वी सूरिया को बड़ी का स्रीजस्वी सूरिया का और उसके बाद उन्हें भरतपुर निकल जाना था तो तेजस्वी सूरिया क्या अट शाम तक बैठेके साथ में सदिश पुनिया भी रहेंगे यह देखने वाली बात होगी कि यहां पर ही आंदोलन किया जाएं तो यहां से मैंसे जो है वो दूर तरक चरा जाएगा लेकिन यहां पर इन चीजों के जरीये मैंसे देने की कोशिश दी जा रही है तो अब जो दूसरा कारिशम है वो दिली जैपुर में होगा और जैपुर में इसी तरीके का विरूद परदर्शन होगा और मुख्यमंत्री के आवाज का जिराओ की रणनीती वार्दी जन्ता पार्टी भराति जन्ता पार्टी ज़न्ता पार्टी बिलकुल लेकिन अब आगे किया होगा ये देखना होगा लेकिन हमारे सहीйोगी रवी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं रवी क्या अपधेट है क्या तस्फेरें रवी सुन पारें आप चले तो रवी से जुने के एक बार फिर से कोशिश करेंगे तस्वीरें आपको लगातार दिखाएंगे लेकिन देखें जिस तरह से ये प्रदर्शन चल रहा है कोशिश इन्होंने की थी कि वहाँ तक पहुँचे जहाँ प्लक्षे तक पहुँचने की कोशिश की थी मंजल तक पहुँचने की कोशिश की लेकिन पुलिस ने पहले ही बैरिकेटिंग की थी पहले से ही तैयारियां कर ली गई थी क्योंकि तारीक तैती समय नियत था तो उस समय के लिए ये पहले से ही तैयारियां हो चुकी थी पुलि से समझाइश करेंगे और फिर एक कमेटी जो है वो जाएगी 15 सदस्य कमेटी लेकिन अब सतीश पुनिया जब मीडिया से बाचित कर रहे थे फरस्ट इंडिया से भी बाचित उन्होंने की इस दौरान उन्होंने कहा भी कि जब हमारे सभी सदस्य जब पहुंचेंगे या सभी लोग जब जा पाएंगे तब ही हम आगे बढ़ेंगे लेकिन अब सवाल यह उठता है कि क्या इसी तरह से ये बॉर्डर पर प्रदशन होता रहेगा ये लोग आगे बढ़ेंगे या पुलिस जो है वो आगे बढ़ने की कितने सदस्यों को अनुमती देती है क्योंकि कर्फ पर प्रदशन होती है ये देखना होगा लेकिन तस्वीरें आपको लगातार हम दिखा रहे हैं अपडेट लगातार आपको दे रही है क्योंकि ये जो कूरा मामला है शुरुआत हुई नवसमवचर की बाइक रेडी के साथ जब पत्राव हुआ पत्राव के बाद कर्फ्यू लगाया गया पुलिस ने पूरा मोचा तैनात मोचे पर तैनात रही मोचा समहाला और इस्ति को कंट्रोल में लिया कर्फ्यू अभी भी लगा हुआ है कुछ धील समय के साथ साथ धीर दीरत दी गई है लेकिन पूरी तरह से शहर को खोला नहीं गया और अब क्योंकि नियाय यात्रा बीजेपी की तरफ से युवा मोचा की तरफ से निकाले जा रहा है और इसको बॉडर पर रोग दिया गया है तो वहाँ पर क्या एस्टिती बनी हुई है क्या हाल वहाँ पर नज़र आ रहे है ये हम आपको तस्वीरों के द्वारा लगातार बता रहे हैं और हिंडॉन तो बहुत सारे लोगों को जाने नहीं दिया जा सकता है और रवी हमार साथ जुड़ गए हैं रवी तस्वीर दिखाए अपडेट बताएं क्या कुछ अपडेट जाने की अनुमती नहीं दे रहे और जब तक नहीं देंगे तब तक हम बैठे तो क्या बारता हो पाई है कोई प्रसासान के कोई अधकाई से बारता हो पाई है उनको अनुमती देनी चाहिए थी खुद को विवस्टा करनी चाहिए थी और हमें उन स्तानों का विजिट करने के लिए वो विवस्था भी करते हैं आपको करोली तक जाने देना चाहिए था, वहाँ से हम लोगों को पैदल मार्च करना था, उसके बाद जैसा प्रशाशन कहता हम सोचते हैं, लेकिन 40 किलोमेटर पहले रोकना ये तो सरकार का दमन है, इतनी बड़ी संगा में कारकार तब पहुचे हैं, दूपते जाएं, लेक लोगों तक पहुचाना था, ये तो उनको तेह करना है, कोई डर है, सरकार को आपको जाने नहीं दिया जारा करोली हैं, सरकार तो पूरे तरीके से डरी हो ये, क्योंकि आउसन के बिजनता सरकार के खिलाब है, अब आगे किया आपकी रणनीती रहेगी, दो घंडे के करीब अब देखे, क्योंकि सतीशमुनिया कह रहे हैं कि हम अपना काम करते रहेंगे, यहां पर डठे रहेंगे, यहां बैठे रहेंगे, जितनी देर यहां से हमें आगे नहीं बढ़ने दिया जाता, हम वहीं पर मौझूद रहेंगे देखे, कोई 15 नहीं, हम किसी कमजोव पर नहीं, सभी लोग जाएंगे, अन्यता हम यहां से सब रूप से जाने का प्रत्न करेंगे, तो हम पूरी संगर्ष करेंगे, कदम बढ़ाएंगे, करेलों की और करोली की और कदम बढ़ाते जाएंगे, जब तक वह नहीं पहुंच प्रिशासन से बातचीत नहीं होती है, या प्रिशासन इसी तरह पारिकेटिंग कर रखता है, इनको नहीं जाने देजा है, तो कितनी देर ये इंतजार करेंगे, कितनी देर यहाँ पर बैठेंगे, इसके साथ ही साथ क्या अभी प्रिशासन से कोई अधिकारियों ने बातचीत करने की कोशिश की है, समझाईश हुई है? ठीक है, तो अब ये तस्वीरें आपको लगातार दिखा रहे हैं, और क्योंकि यहाँ सभी लोग मौझूद हैं, तेजस्वी सूरिया यहाँ पर मौझूद हैं, साथी साथ मनुझ राज़ौरिया मौझूद हैं, जिन्होंने बाचीत भी की कहा भी, कि कमिटी की चाहे सरका प्रिशासन्त बात कर रहा हो, लेकिन हम सभी लोग कारेकरता, अगर यहां तक आई हैं, तो हम सभी कारेकरताओं के साथ आगे बढ़ेंगे, कोई भी कमिटी जो है, पाच या पंदरा की बात कर रहे हैं, उस तरह से हम आगे नहीं बढ़ेंगे, सा ती साथ साथ सतीष फून कहाई पुलिस बल भी प्रियोग किया गया है हलका बल प्रियोग किया वह कारEE करता जो है वो आगे बढ़ने की कोशिश करते हुएँ नजर आए क्योंकि एक बड़ी संख्या में कारEE करता पोहचे हुए हैं बॉरđडर पर ये सीधी तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं और साथी साथ रवी हमारे सयोगी जुड़े हुए है रवी ये हलका बल प्रियोग किया जा रहा है ये सीधी तस्वीरें है क्या अपडेट कारिकरता आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे है तो ये सीधी तस्वीर आपको दिखा रह गया है इंतजार किया जा रहा है लेकिन अब जो कारे करता है उनका धैरे भी तूटता हुआ नजर आया और वो भी आगे बल प्रियोग करते हुए बढ़ने की कोशिश करते नजर आ रहे हैं तो वहीं क्योंकि जवान यहाँ पर मौझूद है पुलिस के और यह सभी लोग बै पेहनात नजर आ रहे है तैयार नजर आ रही है रवी से एक बार फिर से जड़ने की कोशिश करते हैं रवी अगर आवाज आ रही है तो अपडेट दें क्या तस्वीर यह लगातार क्या अब हल्का बल प्रियोग होना शुरू और पार पागणza में क्यों चुशने है जो अब जाने को जूट कर रहे हैं लेकर रेक ने चाहिए अब बहुत तेज़ प्राइब कर रहे हैं कर रहे हैं अब प्रियास कर रहे हैं कि जाने दिया लेकों को जाने नहीं दिया आरा अब बहुत तेज़ यानि महाल खराब होने की उम्मीड है क्योंकि आजपा कर करता हूं का गुसा जो है तूट चूट चुका है सबसे बड़ी बात है अब धक्का मुक्की जैसी नोमत आ ग यहां पर मौजूद है और का जा रहा है उनके साथ हलकी धक्का मुक्की हुई जिसके बाद जब अब ये जो कारे करता है वो थोड़ा सा उग्रो होते हुए नजर आए इनका धैरे तूट गया क्योंकि इतनी देर से इंतजार कर रहे थे घंटा हो गया बहुत लंबा समय हो गया और अब ये इंतजार तूट गया भरी गर्मी तपती धूप इसमें ये इंतजार बहुत लंबा रहा लेकिन जब इनको लगा कि इनके राष्टी अध्यक्ष के साथ युवा मूचा राष्टी अध्यक्ष के साथ धक्का मुक्की हो रही है तो ये लोग आगे बढ़त ने दिया जाए सतीश पूनिया जो अब बैरिकेटिंग को तोड़ते हुए आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं हाला कि अब पुलिस की तरफ से रोकने की पूरी कोशिश की जाएगी हमारे रिपोर्टर लगातार बने हुए क्या कुछ सरकार को बात सुनना चाहिए लोग लाटी चार्ज करें हो क्या करें आप लोग तो तो तेजस्वी सूर्य जहां कह रहे हैं कि आप इनको रोकिए एस पी ये लोग लाटी चार्ज करें लाटी चार्ज करें हो क्या आप लोग वर्ल करना कई एक कारेकरता को लग जाए ना देखिये क्या होगा क्या कर रहे आप बोलिए उनको लाटी चार्ज मनाने क्या राटी चार्ज बंद कीजिए भाई साब अरे बंद कीजिए लाटी चार्ज बंद कीजिए वर्म कर रहा हूँ मैं इस तरीके से हमको दाका मारा जा रहा है रोका जा रहा है हम इसके बढ़ दाश नहीं करेंगे वर्म कर रहा हूँ मैं वार्म कर रहा हूँ मैं जा राटी चार्ज को उस्तिर को ने कि तुम ले लाटी चार्ज जिसको कर रहे हो लाटी चार्ज हो रहा है वापस जाओ पॉलीस वापस जाओ गो बैंग गो बैंग गो बैंग गो बैंग लाटी चार्ज करें के क्या समझ चुके ये लोग क्या सोच चुके ये लोग एक बाउंडरी बना दी गहीं है पुलिस के तरफ वह कहुंडरी बना दी गहीं है पुलिस को रोगते हुए कि कारी करताओं पर लाठी चार्ज नहीं किया जाए और मनुज राजओरिया जो ये बैरिकेटिंग थोड़ते हुए अब आगे बढ़ र रही है वहीं जो पुलिस है वो कार्यकरताओं को रोकने की कोशिश कर रही है क्योंकि एक लंबा समय हो गया इंतजार था कि पुलिस प्रिशासन बातचीत माने और हमारी बैनों पर लाठी चार्ज कर रहे हैं कि करो ली जाएंगे नी तो जेल जाएंगे तो तेजस्वी सूरिया एक तरफ तो वही सतीश पुनिया है मानशु शर्मा मनुज राजौरिया बैरिगेटिंग पर नजर आ रहे हैं और कहना ये साफ कि या तो करोली जाएंगे या फिर जेल जाएंगे क्योंकि इस सिती जो है अव आउटकाफ कंट्रोल होती नजर आ रहे है बारतिये जनता युवा मोर्चा और पार्टी के कारे करताओं के जो मानवी अधिकार है समयदानिक अधिकार है उनका हननन हो रहा है पुलिस की आर्ड में हननन हो रहा है रवी अगर अवाज आ रही है तो जड़ा पुलिस की तरफ से क्या एक्शन लिया जा रहा है किस तरीके से पी एफ आई को सदकार दिया जाता है और वीजेपी को फटकार दिया जाता है ये दोराचरीत रशों गैलोट का साफ निखता है दमन है इनका लोकतांत्रीक तरीके से इस हाईवेप 144 नहीं है फिर भी डिटेन करने की कोशिश करते है तो सदीश्पू ने आज हो कह रहे हैं कि हाईवे पर 144 नहीं है कार्फ्यू नहीं होगा यह क्या सोचे आप कारे करता हो के ऊपर लाटी चार्ज करेंगे आप क्या सोचे हो क्या सोचे आप पूरा मन बना लिया है देजस्वी सूर्या ने वहीं मनुझ राज़ौरिया प्रफ्टू ने ने वहीं मनुझ राज़ौरिया सतीश पूनिया जुन्होंने कहा कि अब हम बैरिकेटिंग पार करेंगे बहुत लंबा वक्त हो गया इंतिजार करते हुए पुशासन को बाचीत करते हुए लोगतांत्रिक तरीके से मानने की हम कोशिश कर रहे थे लेकिन अब बात से बात नहीं बन रही और इसलिए हमें बैरिकेटिंग तोड़ते हुए वहाँ जाना होगा हमें ये बैरिकेटिंग पार करनी होगी तेजस्वी सूरिया का कहना क्योंकि लगातार ये तस्वीरें आप देख रहे हैं इसमें पुलिस बल भी नजर आ रहा है लगातार रोकने की कोशिश की जा रही है लेकिन ये सब ही दिगगत जो है ये सब ही इस बैरिकेटिंग को पार करके जाना चाते हैं और इसकी तैयारे पूरी कर ली है वही कारे करता हो को खदेडने की कोशिश पूरी तरीके से पुलिस बल करता हुआ जवान करते हुए नजर आ रहे है अब इस्तिती आगे और क्या बनती है क्योंकि पहले ये का जा रहा था कि पुलिस अकर जाने नहीं देगी तो हम इंतजार करेंगे और यहां बैठे रहेंगे जब तक प्रतुशन करते नहींगे जब तक हमें जाने नहीं दिया जाएगा लेकिन अब धैरे खत्म हुआ, समाप्त हुआ, इंतजार आगे नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये भी का आगया कि तेजस्वी सूरिया जो है उनको धक्का मुक्य उनकी साथ की गई करें तो ये पुलिस बल पूरी तरीके से तैनाथ है, यहाँ पर आगे बढ़ने नहीं देना चाहता वही सतीश पूनिया कहते हैं कि 40 से 46 किलोमीटर दूर रोक देने का कोई औचित्ते नहीं है इतनी देर दूर हमें रोका क्यों गया, करफ्यू अगर है, 41-44 धारा यहाँ पर लगी नहीं हुई है जहाँ पर लगी है आप वहाँ के लिए बाचित करते हैं तो हम कुछ सोचते भी लेकिन अगर आप हमें इतनी दूर रोक देंगे तो ये सही नहीं है लोकतांत्रिक तरीके से गलत है, कानूनी तरीके से गलत है सरकार जो है वो दवन की नीती अपना रही है, हमें रोकने की कोशिश कर रही है और यह साथ ही साथ आपको First India News पर तस्वीरे लगातार तस्वीरे जो हैं आपको दिखा रही है, हिनड़ोन महॉआ बौडर पर ये तस्वीरे है जहां पुलिस बल तेनाध है, पुलिस लगातार रोकने का प्रेयास कर रही है कोशिश यही कर रही है कि बौडर पार ना कर पाई, या बैरिकेटिंग पार ना कर पाई क्योंकि अभी सबसे ज़्यादा ज़रूरी फुलस के लिए ये है कि इन सभी कारेकर्टाओं को बैरिकेटिंग ना तोडने दी जाए ना इस बॉर्डर को पार करने दिया जाए क्योंकि थोड़ी कश्मकश प्रशासन के साथ ये भी है कि करॉली जहां पर ये नियाय यात्रा निकालने की कोशिश कर रहे हैं जहां ये सभी आना चाहते हैं कारेकर्टा वहां पर अभी कर्फ्यू लगा हुआ है 144 धारा लगी हुई है ऐसे में किसी को भी आने की अभी सब्सक्राइब के साथ आने की कोशिश की जा रही है रवी अपडेट क्या तस्वीरें अभी पुलिस की तरफ से क्या एक्शन लिया जा रहा है पुलिस की सर्फ से जो बाति लेटा है वो वाया है जो चैता हमें जो आता है बाति लेटा लाडिचा की नियंगेख सब्सक्राइब स्सक्राइब सब्सक्राइब करें तरह करें यहां पर यह तस्वीर देख भी पा रहे हैं कि किस तरह मनुझ राजवरिया हाथ था में तेजस्वी सूर्या का आगे सब्सक्राम करें लेकिन दूसरी तरफ पुलिस बल ट задач कितना पुलिस बल यहां पर टैनात होगा भी रवी किıllड है वूंग अग्राइश्वीर पुलिस द्सक्राइब है देखे जेता है उनके बीज़े सीची नोफोकर सुरू हो तक हो रोगा जारा है कि वो आए नहीं उनको पीचे पपिशे नहीं जारा है पुलिसकी ओर से लेकर वह आपे जहिंगे असे में वेको लगा फुस्टी हो तक है कि अभी भी हाग दिगा सकते हैं अशे में अब पुलि पूल कर सकते हैं जारें आपके सामने ही जारें आपके सामने ही जारें जाने दिया रहा है कि बिल्कुल जो करों लिया करों वह करें के वह बहुत है वह अपीड कर रहे हैं आप आ चुके रहे हों को रोख दिया क्या ऐसे में क्योंकि गिरफ्तारी की बात कर रहे थे कि अगर हमें को रॉली नहीं जाने दिया तो गिरफ्तारी देंगे तो क्या ऐसे में गिरफ्तारी हो सकती है क्या देखे बिल्कुल है अभी जो प्रिस क्यातकारी है उन्होंने कहा कि आपको यहीं रोके लेकर अगर आपको रोकना है तो आप हमारी गरपतारी करें हम गरपतारी देने को तयार हैं तो ऐसे में अब 37 पुनिया और जो है तमाम लोग यहां पहुंच चुके हैं और फिर मीडिय पुलिक डॉमेन में थी कि हम लोग नयायात्रा करेंगे यह सरकार को भी पता था लेकिन सरकार का दोहरा रवया है वो पीएफाई को प्यार करती है और हमें दुथकार करती है यह संघर्ष लगातार जारी रहेगा सामी क्रूप में सब युवा मोर्चा कारे करता लोग हम जेल जा रहे हैं गिरफतारी के लिए वह जारी रवी क्या गिरफतारी दी जा रही है जो है वाजबाकि जो लेता है उनकी और से गरफतारी की है अगर उनकी जाने दिया जाता है तो पीछे की तरफ रखे लाया वरके अगर अगर गरतारी दे अब ऐसे में उनकी गरतारी वो सकती है पूलिस की तरफ से पहले समझाइश की जा रही है सबी जो दिकज़ है बड़ी देता है उनसे बाच्चीत की जा रही है पुलिस की तरफ से अगर हमें आगे नहीं बढ़ने दिया जाएगा तो हम गिरफ्तारी देंगे लेकिन अब अभी फिलहाल जो है पूलिस की तरफ से समझाइश की जा रही है लेकिन अगर बात नहीं बनती है तो आगे देखना होगा क्या होगा लेकिन ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं तेजस्फी सूर्या वहीं सतीश पूनिया इमान शुशर्मा ये सभी लोग आगे बढ़ते हुए नजर आए और अब मीडिया से भी समय समय पर मुखातिब हो रहे हैं सतीश पूनिया जो लगातार कहते रहे हैं कि हम आगे रवाज आ रही है सुन पारे है तो जरा बताए अभी फिलहाल ये अपडेट क्या है क्या तस्वीरें है क्या सूचना है तो पुलिस यहां पर लगातार मुखूद है और तेजस्फी सूर्या सतीश पूनिया मनुजरा जोरिया यहां पुलिस के साथ नजर आ रहे हैं लेकिन अभी फिलहाल अपडेट क्या है क्या तस्वीरें है क्या सूचना है ये आपको हम लगातार बताते रहेंगे अपडेट देते रहेंगे लेकिन जो ये तस्वीरे कह रही है कि पुलिस की तरफ से समझाईश पहले की गई होगी कारेकरता तमाम यहां पर मौजूद है और ये रवी अपडेट दीजिए क्या जानकारी है अब ईची और लिए अपडेट देंगे छी फिल्कुल मौन पर इंट सब्सक्राइव कि अचैनल टॉन तक जी सब्सक्राद्र मौन जानकारी है और तो करेंचे यांच घृत की है आख कर मरें दून आ परकर मेंने बहुंत अब यहां से इन सभी को कहां लेकर जाया जा रहा है कर देखिए पास का जो ताना है वो अब बढ़ता है रवी क्या इनके साथ ये सभी कारी करता भी मौजूद रहेंगे यंफी तो कि तो युवा मोचा के तरह से अब जाहे राश्टिये युवा मोचा अध्यक्ष हों देजस्वी सूटया, वहीं प्रदेश युवा मोचा के अध्याक्ष इवाजशु शर्मा, प्रदेश अध्याक्ष सतीश पुनिया, मनुच राज़ौरिया इन सभी के गिरफतारी दी है और साथी साथ कारेकरता जो हैं वो भी यहां गिरफतारी दे रहे हैं और इन सभी का कहना कि हम लड़ते रहेंगे, आगे बढ़ते रहेंगे पूरा मामला क्योंकि देर दो घंटे इन्होंने इंतजार किया, पिशासन से बाचीत की 5-15 सदसी कमिटी के लिए कहा गया कि आप जा सकते हैं लेकिन ये लोग कहते रहें कि हम सभी जो कारेकरता हैं वो सब यहां जाएंगे, क्योंकि अगर हम सब इतने दूर से आए हैं, सभी कारेकरता आए हैं तो सभी जाएंगे और ये देखे, पुलिस की ये बस जिसमें सभी नेता, तमाम कारिकरता जा रही है, पुलिस थाना इनको लेकर जाया जा रहा है, तमाम कारिकरता भी इनके साथ मौझूद हैं, नेता यहाँ पर मौझूद हैं, तेजस्फी सूरिया लगातार कह रही है, युवा मूर्चा इसी जोड़ गए है रवी अपडेटें रवी अपडेटें करने के बाद बस रवाना करता बैठ गए नीचे हलागी पुलिस आई पुलिशनों को खतेड़ा उसको उठाया जिसके बाद बस को दुवारा रवाना कर दिया गया और जो बस है हम लोग लाखिया खाएंगे जेल जाएंगे गोली खाएंगे रवी क्या बस रवाना हो गई है तो कोशिश हमारे सयुगी लगातार कर रहे हैं कि इन सभी निताओं से बाद चीट हो क्योंकि इन सभी को हिरासत में पुलिस ने ले लिया है नों ने ग्रफतारिया दे दिया यह बस रवाना हो रही है हमारे सयोगी लगातार बातचीत कर रहे है और वो तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई थी जब बैरिकेटिंग को तोड़ते हुए लोग आगे बढ़ रहे थे उस वक्त भी ये लोग बातचीत करते रहे कहते रहे कि या तो हम करॉली जाएंगे या फिर हम गिरफतारी देंग अब जो और इस्तिती है इस बॉटर पर क्या आगे रहने वाली है ये आपको अपडेट देते रहेंगे आगे के इस्तिती क्या होगी ये आपको बताते रहेंगे रवी हमारे सयोगी लगातार बने हुए है रवी अपडेट दे क्या तस्वीरे है आगे क्या इस्तिती बनने कि देखे लिए गया है वसको आगर नहीं बंढ़ने दिया रहा है उने लिए जोश साहे वो गुष्टा उटीश कुनिया और बाजपर किराश्टी एक देश बैटे वह बसको बार्दी वाज मुट्चकार्कर्टा उतार रोका गया है अला कि प्लिस को आठाए जा रहा है लेंका है कि गलप तरीके से की गई है करोली नहीं जाने दिया गया यह सरकार का गलत रविया है जी तिके आप क्योंकि इस बस को रवाना की आजा रहा है यह बस कि अब थाने के तरफ जारी है रवी लेकर यहां से कुछी दूरी पर थाना पड़ता है सलमपुर, वहां थाने में उनको ले जाएगा क्योंकि दो बसे एक प्राइवेट बस रहा किये है, राजिस्तान पुलिस की बसे, तोड़ी दूरी यहां सलमपुर थाना है, वहां इनको रखा जाएगा, जिसके बाद जो भ जो बस को कोशिश कर रहे हैं, वहीं अब पुलिस जो यह लाठी चार्ज कर रहे हैं, फोड़ी तोड़ी अगर नियंतरन से बहार ना निकले इसके लिए, और अब बस यह रवाना कर दी गई है जो रभी, बस रवाना हो गई? पूस रवाना हो गयी, जो ते बडी संक्हा में मुझूद थे तो ऐसे में जो पस ती उसको जाने नहीं दिये जा रहा, ठीक है, रभी, आफाजी कैस तीग गया? अब देखे आगे कि इस्तिति है कि अभी इनको थाने बरका जाएगा आगे जो बारती जंदा पाल्डिक कार करता है अब तो अब जो कार करता है उनकी तरफ से थोड़ा बजो रोश है वो दिखाया गया गुस्ता दिखाया गया बस को रोकने की कोशिश भी की गई हाला कि पुलिस ने इन लोगों को हटाया कार करताओं को वहां से अठाया और बस को अब रवाना कर दिया गया है बस को थोड़ी सी दूर पर ये थाना है वहां पर ले जाया जाएगा इनको बैठाया जाएगा वहां पर लेकिन तो कार करता है वो अभी भी उस एरिया में नजर आ रहे हैं इनको एसी जगे ले जागे चोड़े जहां पर इनको पानी और खाने को कुछ भी ना दिया जाए इस तरह के संगर्श में हमारी जीत हुई है और उनकी हार हुई है तो ये दो बसे हैं एक पुलिस की बस और एक प्राइवेट बस जो है जिसमें कारिकरता है जिन कारिकरताओं की गरफतारी हुई है उन कारिकरताओं से सयोगी बातचीत करते हुए और कारिकरताओं का कहना कि हमारी जीत हुई है इनका कहना ये है कि ऐसी जगे पर इनको जाया जहाँ पर खाने पीने के लिए नहीं हो लेकिन अभी फिलहाल जो है ये गिरफतारी है हिरासत में पुलिस की लिया गया है थाने इनको ले जाया जा रहा है जो इस्तिती है वो आपको लगातार हम बता रहे हैं कि किस तरह से थोड़ी सी भी कंट्रोल से बाहर होती उससे पहले पुलिस ने इस्तिती को समहाला नियंतरण में लिया कि किसी तरह का भी जो इस्तिती है वो बिगड़े रही आउट अफ कंट्रोल ना हो इसलिए इसके बाद गरफतारी भी दी गई और लगातार इन नेताओं के तरफ से कहा भी जा रहा था कि अगर हम या तो करॉली ह जाएंगे या फिर हिरासत में जाएंगे या गरफतारी देंगे जेल में जाएंगे हुआ भी यही क्योंकि इनको समझाने की कोशिश की गई पुलिस की तरफ से रोकने की कोशिश की गई बैरिकेटिंग पहले ही लगा दी थी और यह बैरिकेटिंग इसलिए इन सभी को रो लोग मौजूद हों इसलिए पुलिस प्रशासन के तरफ से पूरी तैयारिया की गई पूरी तरीके से रोका गया और जब 40-40 किलोमीटर दूर ही रोक दिया गया तो ऐसे में सतीश पुनिया की तरफ से भी रोश्व्यक्त किया गया कि प्रशासन जो है वो पहले ही हमें रोक है अगर आप उस एरिय में जाकर हमारे से बात करते तो हम इस बात को समझते भी लेकिन इतनी दूर पहले रोकना ये और चित्ते सही नहीं है और हम बहुत देर से इंतजार करें क्योंकि एक डेर घंटा इतना रहा कि वो लोग प्रदशन करते रहे बैठे रहे तमाम नीता जो है कारिकरता बैठे रहे इंतजार करते रहे कि प्रशासन के तरफ से कोई बात चीत होगी या प्रशासन जो हमें आगी जाने देगा लेकिन उसके बाद जब बात नहीं बनी इतनी तपती दोपहर में गर्भी में ये सभी लोग बैठे रहे प्रशासन के तरफ से कोई ब बढ़ने लगे तेजस्वी सूर्या हो हिमान्शु शर्मा हो या फिर सतीश कुनिया हो वो सभी बैरिकेटिंग को तोड़ते हुए आगे बढ़ते रहे और रवी हमार्सत जुड़ गया है रवी अपडेट दें बढ़ते बार्स पास का थाना है सलमपुर उसमें रखा जाएगा बार्स जंता पालिटी के करता है उसमें रखा जाएगा है मां उनको रखा जाएगा वहां उनकी गरपतारी दी गई है जी नवी कितने कारे करता हैं, कितने कारे करता हो की गरफतारी हुई है और कब तक इनको रखा जाएगा वहाँ पर? गए करकरता पास बीटाना था एसे में मौल खराम ना हो उनको अब वहां ले जाए जा रहा है जाए जा रहा है जा महुआ थाना पड़ता है उनको रखा जाएंगा उनकी वह गर्पता री दी गई घी जी रवी तु क्या, ऐसे में यह जो कारकर्ता अपनी गाडियों से रवाना हो रहे हैं, वो सभी महुवा थाने पहुच रहे हैं? बिल्कुल कारकटाला सभी जढ़ा है अब देख सकते हैंग पोलिस का पलिस की रतकारा की है वह यहां से कितनी दूर का यह रास्ता देखिए अगर बात की जाए सलमपुर से तो 20-25 मिनट का रास्ता है मगवा जो है पिलकुल दौसा के सटा हुए लाक्या है तो महां कापी दूरी भी है तो ऐसे में पुलिश को कोई दिक्कत ना हो करॉली की तरफ दौरा कूछ ना करें इसको लेकर यहां से दूर ले जाया गया है को मगवा दौसा और जैप्र वाला जो हाईवे है बिलकुल उस थाने पर मौजूद है तो ऐसे में यहां पास रखते तो कोई दिक्कत भी हो सकती थी कार करता जोश था थाने का गेरा भी कर सकते तो ऐसे में कोई इस्तिती उत्पन नहीं हो इसको देखते हुए अब जो दूर का थाना है वो मगवा ले जाया गया है जी क्योंकि पुलिस बल यहां जो तैनाथ था उसको भी रवाना कर दिया गया होगा इस्ति वहां पर नियंद्रन में रहे तो ऐसे में पुलिस बल महां पहले ही रवाना हो चुका है देखिए जो बस थी गरतारी जनकी ओड़ से दी गई थी उन बसों के पीसे बड़ी संका में पुलिस का कापला है वो बिलकुल तुरंत प्रवाफ से बेजा गया और जो पुलिस रह गई है वो थाने पर रह गया और जो आईजी है उनसे भी बात करी है को पुलिस के बड़ पुलिस रहता गया है कारकरताओं के साथ जी चली बहुत बहुत शुक्रिया रवी जानकारी के लिए अपडेट आप से लेते रहेंगे और प्रताप सिंग खारिया वास हमार साथ जोड़ गया है प्रताप जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका फस्ट इंडिया निउस प सब्सक्राइब इस पर आप क्या कहना चाहेंगे और बारतिस्ता पाल्टी का इस प्रताप है वह एजडाज दंगे करवाने का महगाई से धान अटाने का पैट्रोल डीजल घयास सरेंद्रइब खाने पीने की वजटू है फार चीज देश में नहीं की हो रही मोधी जी ने पूरे देश में लेकिन अब महिंगाई से ध्यान अठाने का बज़ा बड़ा एजनता है इंके पास दंगे पुखाद का और राजस्तान की सरकार इनकी आंके किरी बनी हुई है लगातार राजस्तान में यह कोशीज करना है राजस्तान का अच्छा बजट आ गया हमने पताश आप मुझे बताइए कोई काम में कभी नहीं करोली में दंगा हो गया बीजेपी आरे से ने रेली निकाली जगड़ा किया जंगा खिला दिया दंगा राजधरम निबाते हमने दंगा खतम हो गया इसका हो गया वहाँ बजार खुल गया आज बीजेपी के प्रदेश आज वर्याली तो पीजेपी केंडर की सरकार में बीजेपी की जिम्मेदारी बंती है महनगाई के मुझे पर जवाब दे ने महाँ का राजस्तातम है चाहे वो एम्पी ओचाए केंडरी हो मंसरी ओचाए एमल्यों पीजेपी का उसको पानसोंस रूपेडा में इनाम झाल झाल